सावन के पाँचवे सोंबार पर बाबा की दर्शन के लिए रात से ही काशे विश्यनात दर्बार की बाहर भक्तों की लंबी लाइन लगनी शुरू हो गए सावन के पाच्वे सोंवार को बावा विशनात के दर्शन प्राप्त गोनी के लिए शद्धालूं का जन सहला वुभला रविवार को काश्य विशनात मंदिर गेट नंबर दो पर जाने वाले मार्ग पर दर्शनार्तियों की भारी भीड के चलते त्रिपुरा भैर भी मान मंदिर की गलिया जाम हो गए भीड को नियंतरित कर लाइन से मंदिर में प्रविश वह निकास कराने में पुलिस के पसीने चूड़ गए वही मंदिर के बाद से ही भक्तों के लिए बाबा का कपाड आज खोल दिया गया भक्तों ने राद से ही लंबी लाइनों में लग अपनी बारी का इंतजार करते हुए बाबा के दर्शन प्राप्त किये वही भक्तों का यह भी कहना रहा कि अपार भीड के बाउजुत प्रशाशन ने ऐसी वैवस्था की हो कि बाबा के दर्चन सुगमता से प्राप्त हो रहे हैं अगर भक्तों के कतारों की करें तो यहां कतार एक तरफ गुदौल्या से होते हुए दशा शुमेद घाट और दूसरी तरफ चौक से आगे निकल गई है प्रशाशन द्वारा लगतार अनाहुसमेंट के ये जा रहे हैं कहीं भी कोई अप्री घटना ना घटे इसके लिए वहां मौझूद पुलिस प्रशाशन चारों तरफ अपनी नजर बनाए रख रहे हैं श्रधालू सनेहा गौतम का कहना रहा कि मैं पहली बार यहां आई हूँ और मुझे बेहत खुशी है कि हमें यहां आने का स्वभाग्य मिला हम फिर से यहां आना चाहेंगे और बाबा से भी हमने यही प्राथना की है कि हमारा परिवार हमेशा खुश रहे वही कावडिया दिलिप कुमार ने कहा कि वेवस्ता बहुत अच्छी की गई है और बाबा के दर्शन प्राप्त कर हमने यही प्राथना की है कि हमारा देश ऐसे ही आगे बढ़ता रहे दिन रात तरक्की करता रहे वही बाबा की दर्शन करने आई श्रधालू नरेंदर सिंग का कहना रहा कि आज हमें बाबा की दर्बार में आने का स्वभाग्य मिला और सरकार ने ऐसी वेवस्था की है कि बहुत अच्छे से बाबा के दर्शन मिले है और जर्बार में आये हैं इतना अच्छा लगा कि मोदी जी जो हम लोग कर दिया है न हम लोग कभी सोज भी ने सकते थे सपना भी ने देखे थे नंदी जो मेरा इंतियार करी है इतना दिन से नंदी का इंतियार खतम होना चाहिए झाल